सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को Let's Get Started इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे हम किसी भी कंप्यूटर का बाईफाई पासवर्ड देख सकते हैं और उससे हम फिर कनेक्ट कर सकते हैं बाईफाई पासवर्ड को देखने के बाद तो किसी भी computer में आप Wi-Fi password को देखने के लिए सबसे पहले आपको computer के control panel में जाना है control panel में जाने के बाद network and internet का option मिलेगा उस पर click करना है उसके बाद आपको network and sharing center option दिखाई देगा उस पर click करना है और जैसी वो option open हो जाएगा तो वहाँ आप देख सकते हैं कि आपके जो connected Wi-Fi network होंगे वो श्रो करा देगा जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं कि S8 नाम से Wi-Fi network दिखा रहा है तो इसके लिए आप जो connection लिखा है Wi-Fi लिखा है S8 वहाँ पर click करके आप इसकी properties देख सकते हैं और वहाँ से आप इस internet की details जान सकते हैं connectivity details Wi-Fi की उसकी speed बगएरा signal quality सब कुछ चेक कर सकते हैं उससाथ के साथ आप password भी देख सकते हैं आपको Wi-Fi password देखने के लिए आपको click करना है wireless properties पर जैसे या wireless properties पर click करेंगे तो आपके सामने एक pop-up खुलेगा जिसमें connection and security दो option दिये होंगे वहाँ से जाके आपको security पर click करना है जैसी security का option खुलेगा वहाँ आपको dot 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 में password दिखा देगा उसके आप show character पर click करके password को चेक कर सकते हैं कि इस Wi-Fi का password क्या है और आप अपने phone में भी या किसी दूसरे computer में इस password को डालके connect कर सकते हैं और ऐसे आप Wi-Fi password को देखकर अपने computer में connect करके internet चला सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी टाइप की और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जोड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आप कोई सुजाव सेलिशन देना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल न भूलें और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल न भूलें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थांक्स फर वाचिंग इस वीडियो थांक्स